सश्टिकाल जी सारे आनों मेरे बलों सत्गुरु क्लास दे ओनलाइन प्लैटफर्म च तोड़ा सब्दा स्वागत है स्टूडेंट्स आज जब पां रिदनिंग दी प्रैक्टिस शुरू करांगे हर रोज तानू असी एक प्रैक्टिस सेट द्या करांगे और जेड़ा एक प्रैक्टिस एटोए करेगा एक डेली एकरेगा और जिन्दे वेच दास्तो पंदरा कोशनों आपकरनगे जब में आसी तानू प्रैक्टिस एट द्या करांगे ता हर एक कोश्ण देली इंड़िजवाल कोश्ण दीना तानू टाइम मिले आ करेगा तुसियो उस वान मिनेट दे विच कोश्चन अटेम्ट करना एकरेगा उस तो बाद नाल दी नाल मेह जड़ा ता नों दा आंसर दे दे आ करूंगा ठीक है ते अगरे वीडियो अच्छी लगे ते इसनों शेर जरूर करना और प्रैक्टिस अट डेली अपने आई जल दे आ कर झाल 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 है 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 हन्दी एक मिन्ट कंप्लीट हो चुक है देखो जो फर्स्ट कुर्शन है ना आंसर है जिड़ा इदा पर्स्ट कुर्शन है जिड़ा गर्फ नमबर सी है उन्ट मैं ना लेंदी एक्स्प्लानेशन भी दोंगा किसी क्रेक्ट कि में है देखो कोस्चन की गया क्या सी पहला पएस अमें दिया उन्हें अपनों क्या सी फटर पोजीशन ओफ लैटर इंदा वर्ड वर्ड के लि तोसी चेंज नहीं करना देन वो केंदा है सच्छे वेद एट ता फस्ट एंदा टैंथ लेटर तुसी लेटर गेन लो टोटल केंने हैं इस तोसी कोर्प्रेशन वर्ड वेच लेटर गेने होई ना तो टोटल नंबर ओफ लेटर है जोड़े अपने को 11 आ रहे हैं तो चेंदा मतलब मैं C नूँ I O नाल चेन कर दूंगा, then A O नू एस I नाल चेन कर दूंगा, then A एस R नू एस T नाल चेन कर दूंगा, ओके नहीं चल दे रहे, second नू नाइफ नाल चेन कर दूंगा, and soon, from the left end, then which of the following is 6th, from the left end, after the rear arrangement, फिर वो करेंदा फस्ट्सटर सेकिंड थर्ड तिन रेंज होगे फिर वो क ready वो थो करेंदा फोर्त पूर। हिं नेक्स्ट एनल रेंड कर दोंगे फिफ्ट खेंस य। मैं रेंज रोंगा तो देखो ओ धी जगा रह थे ना जथ कि आपर ए रेंज करांगी आवले आवले ता ओ दी जगा किया जेगा आर आजेगा आर दी जगा किया जेगा ओ आजेगा तो तुसी देखो ने जो अपनू क्या सी अपनू ये कहला लकई गई सी कि तुसी एद सो लेफट साइड तो 6th केड़ है ता 1st 2nd 3rd ठीक है 4th ता 5th ते 6th उना अपनू पता है ले टांसर बंदा है की बंदा है ओ ठीक है धी आई होप कि तो उन्हों समय लाग गया आएगा नेक्स्ट कोस्टन मुव कर दिया मैं अगे इन तानों फिर एक कमेंट दा टाइम दाऊंगा तुसी एक कोस्टन अटेम्ट कर ले ओ देन उस तो बाद मैं उसकोस्टन दासके उन्हों मैं उन्हों एक्स्प्लेइन कर दूँगा है हन्दी करोड रही तोड़ा टाइम शिरू हो चुक्क है हुआ है हाँ जी टाइम ओवर हुंद है जो इस क्रेक्ट अंसर बनेगा वो तेन न जे पेर बननगी मैं क्रेक्ष्टन एक्स्प्लीन कार दिना गी न उन्हें गल कई सी मैनेजमेंट एक तो डिकोल वर्ड गीवन है तुसी ये फाइंड आउड करना है बोथ बैकवर एन फोरवर्ड र भी मतलब है नहीं बनेया देन अपन होने 1 काउंड कर दिया 1 काउंड करना शुरू किता 1, 2, 3, 4, 5 मतलब 1 काउंड लेके 5 तक क्या जड़ा वो एक पेर बन गया ठीक है उस्त बाद जी अपनेक्स्ट काउंड करना शुरू करिये ता 5 तो 7 नहीं बन दा देन उस्त बाद 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 नहीं बने आ ठीक है उस्त बाद नेक्स्ट अपकाउंड करना शुरू किता 2, 3, 4, 5 तो जो एंदे पेर बन रहे है जी ओ क्रेक्ट अंसर बनेगा बी तेन नहीं बन रहे है इंदे जड़े पेर बन रहे है ओ दो बन रहे है मतलब D option अपनी correct आएगी ठीक है मैं by mistake ता नू तेन कहता सी ता नहीं आंसर आएगा तोड़ा D answer आएगा तो मतलब total number of pair किने बन रहे है two pair बन रहे है in both forward and backward direction हांदी तोड़ा time स्टार्ट हम दे तुसी अगला question attempt कर सकते हो स्टार्ट खोग दोड़ है। हाँ जी टाइम कंप्लीट उन्द है अपनू फरस्ट फोल अपा गेन इस कुश्चन दा आंसर है जिड़ा ओ देख लेने है ता जो अपना क्रेक्ट आंसर है ओ अप्शन नम्बर C बनेंगी ता C मतलब 4 आंसर आएगा देखो ने की क्या हूँ कहना ओड देवेच तुसी 2 एड करदो यह ओड के फस्ट ओड नम्बर है तिन r2 एड केता ता किना गया थ्री आ गया देन फाइव आ गया देन उस पराइड़ कीता ता 5 अगया इड we शिक्स और फोर फिरो केना उन्हों असेंडिंग उट उन्द है मतलब छोटे तो बड़ेता करेंद करना शुरू करो तब इन्हों और यह कर दिये हो न ठीक है जी ता इन्हों अपजदो और यह करना शुरू करांगे ता फिर्स्ट फोल उन्हें पुछा यह भी तूसी यह दस साथ आठड़निंद हैन्हों मेरा इक नसले मेरे इन्हीं। 3 तो बाद 2 time 4 है ता 4, 4 है मतलब मैं 5th number हो उनने मिनू कया सी चै मैं left तो देख़़ा, right तो देख़़ा ता 5th ता 5 ती रहेगा ता 5th number मेरा answer की correct आगया ता मेरा answer 4 बननत है ठीक है, दिसीजर खीर ते comment box ते वेचे जरूर दसने कि तोड़े किन्ने कोश्चन है जिड़े ओक रेक्ट गए है अपनेक्स्ट कोश्चन कर दियां नेक्स्ट कोश्चन अटेम्ट करो तोड़े टाइमर स्टार्ट होंदे अटेमर ओक शर्डर्ट है सब्सक्र दूब्सक्ट हांजी तोटा टाइमर टाइमर कम्प्लीट हो चुक है तो गुश्ण की है आप इसनु डिस्क्स कर लिए वो कहना हो मैंटी स्केर फर्स्ट अफॉल प्रफेक्ट स्केर होना चाहिए प्रफेक्ट स्केर अरप्रेजन इन दा बाव सीरिद्ध विच आर इमेडेटली फोलड बा है मगर और प्रफेक्ट से के अर्प बाद की होगी अर्फे और प्रसीडिट बाइ वह ववल तप्रक्स का रिट से यह मतलब आपको यह लेख और प्रफेक्ट स्केर पहल वहाद थी स्कूपыл निद्प तानू अटेम्ट करना चुर्ण करती है आपा देखो एक गयल हूर याद रख्यो वन नून आप प्रफेक्ट स्केर च काउंड कर देन या ताप अपनू काउंड करना शुरू करती है फरस्ट अफ ओल पर लाएक वोवल होना चाहिए वोवल आ गया इह एक वोवल है उस्त बाद एक नमबर प्रफेक्ट स्केर है ते मगर सिंबल एड़ीरेट सिंबल है ते हन्द मतलब जिड़ा आवला एक पेर बनके त्यार हो गया अपना फरस्ट पेर देन उस्त बाद अगेन नाइन एक वोबल है नाइन एक प्रफेक्ट स्केर है और जिड़ा डोलर हो एक सिंबल है है ना मतलब मेरे कुल सेकिंड आवला पेर बन के त्यार हो गया तो पेर आगे जी ठीक है उस्त बाद अगेन मैं नेक्स्ट देखता है तो पेले नमबर ते मैंनों की चाहिए एक वोबल चाहिए उस्त बाद नाली एक प्रफेक्ट स्केर चाहिए तो मैं विख्या मैंनों वोबल अजे तक मिल गया लेकिन नाल प्रफेक्ट स्केर नहीं मिलिया क्योंकि यूँ एक वोबल है लिकेन उन्दे नाली सिंबल पिया है अपनों वोवल चाहिद है नाल उन्दे प्रफेक्ट स्केर चाहिद है ता ओ एक वोवल है चार एक प्रफेक्ट स्केर है तो नाल एक का सिंबल देता है मतला मेरे कुल जिड़े है वो तिन पेर है जिड़े मेरे बान चुक्किया है ते अ उस्तो बाद E एक ओवल है अगेन विच्च एक परफेक्ट स्केर आ गया तो स्टार एक जिड़ा सिंबल आ गया तो टोटल अंबर ओफ मेरे कोल जिड़े पेर है वो एवल है किन्ने बने तो मेरा क्रेक्ट आंसर आ जेगा D is my correct answer तो टोटल अंबर ओफ जिड़े मेरे पेर बन दे है वो चार बन रहे है अई होप की तो डवी क्रेक्ट हो एक और जिसता नहीं ठीक सी तो उसनों समझ आगया आएगा कि इसनों अटेम्ट की में करने है हाँजी नेक्स्ट कोस्टन अटेम्ट करो तो टाइम स्टार्ट ह स्टार्ट है झाल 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 अगर तुसी नंबर्ज नू जड़े रिमूव कार दिनने हो देन नंबर्ज नू रिमूव करन तो बाद एस सीरीज देवेच विच एलिमेंट बिल बी दा फोर्थ तो दे लेफ्ट ओफ शिक्स फ्रॉम दा राइट एंड तो फार्स फोर्फ ओफ देख्यों इनूंस आलो करने है फोर्थ टूर्फ ले हुए लेफ्ट तो फोर्ड ओवे राइट तो 6 ओवे जोदो भी लिख्या होए ना फोर्थ लेफ्ट मतलब एक राइट लिख्या होए एक लेफ्ट लिख्या होए ता दोनों अपा एड करती हैं इंदा लोजिक समय लो अगर एक लेफ्ट लिख्या एक राइट लिख्या ता एड होनेंगे एक right click है एक left click क्या again add होनेगे एक right click है दूसरा right click है ता minus होनेगे एक left click है दूसरा भी left click है ता minus होनेगे हमेश हाně logic perform होनदा है घुर मुद्धा धीस दीछा ब्लाग लाद देता होबrios जिम्य फॉर्थ to the left ती6th from the right ती6th from the right ये मतलब एक आप आख जला राइट अली साइड तो देखांगे जो मगरों क्या होबी दीवें माल लो एथे ही क्या हांदा एथे ही है ग्या हांदा फौर्थ to the right and six from the left तब लेफ्ट अली साइड तो देख देख दे ठीक है तो फर्स्ट ओफ ओल मैं फाइव नूं कैंसल करता, मैं नाइन नूं कैंसल करता, मैं फोर नूं कैंसल करता, मैं एट नूं कैंसल करता, अगेन मैं टू नूं कैंसल करता, मैं थ्री नूं कैंसल करता, मैं नाइन नूं कैंसल करता, और मैं लास्ट तेज़डा मेरा सिक्स है, मै एन्नुवी कैंसल गारता उन्होंने एक अलग कही सी कि फॉर्थ लेफ्ट तो सिक्स राइट तो अपनों पता है तुमनों लेफ्ट राइट एड़ होने तो टैन्न हो गया विखना के टे एंड तो है राइट एंड तो देखने फस्ट आर देन सेकिंड देन थर्ड देन फॉर लुफ देन फाइव सिक्स देन सेवन देन येट देन नाइन देन तीन इन वमतलō में जिनर राइट तो तो मैं कौंट किता तो मेरा जिटा टेन वह सरा गया ऋप्शन एओ इस फ Bjष है तो मेरा क्रेक्ट टंस उक आइगा इसा जी थिए थीक है जी नेक्स्ट कोष्ट और द चुज के दो सिर्ग कैने । दो बाल बाल एकाघज करता है टाइम कंप्लीट होंदा है जी आई होब तुसी कार्ट ले आएगा ता आउं कोश्चन देवेचे गल कह रहे हैं सी कि किन्ने लैटर है जिना तो पहलना था सिंबल आवी परसीटीड मतलब पहलना था पहलना था सिंबल आवे ते मगर की होना चाहिएदा है मगर नंबर होना चाहिएदा है ठीक है उना पहलना चेक कर दिया है सिंबल लैटर नंबर ता फरस्ट है सिंबल एड़ दी रेड़ की एड़ दी रेड़ देना आल कोई लैटर आ रहे है आ रहे है नंबर आ रहे है नहीं नंबर नी आ रया, नहीं बनी गाल, धन अस्तु बाद, डॉलर, जी, थ्री, सिंबल, लैटर, नंबर, यंद न मतलब फ़स्ट पेर बाने गया, धन अस्त बाद, हैश, एम, एट, सेकिन पेर बाने गया, क्योंकि उन्हीं क्या, symbol letter number 2 पेर बानेगे फिर उस्तो बाद symbol letter number मेरे तेन पेर बानेगे then symbol letter number मेरे 4 पेर बानेगे तोने पुछा AC की मेरे किनने पेर बान सकते तो मेरे 4 बान रहे है more than 3 तो मेरा answer किया देगा यह option हांधी next question करो attempt कर दो कर दो कर दो कर दो किया दो है तुर्ण टाइम पूरान दाजी कोश्चन चेगा लकाई गई इसी कि हाउ मैनी नंबर्स आर प्रेजेंट इन दाबाव सीरीज विच आर इमिडेटली फोलड बाई वोवल यह मतलब नंबर तो बाद की ओना चाहिदा है नंबर तो बाद ओना चाहिदा है वोवल तो उस तो पहला किया ना चाहिदा है कॉंसनेंट मतलब कॉंसनेंट नंबर वोवल एमें सीरीज चलनी चाहिदी है तो अपर यह देख दियां पहले नंबर ते कॉंसनेंट एक इक कॉंसनेंट है छे एक नंबर है इक वोवल है मतलब very first ही सीरीज अपान मिल गया एक पेर मिल गया तेन उस तो बाद अपको कॉंसनेंट देखी ना जिन नंबर होबे तो कॉंसनेंट उस तो बाद अपको चल्दी चल्दी S एक कॉंसनेंट है 2 एक नमबर है और U एक वोवल है तो 2 पेर आगे इन्दा मतलो next होर भी कोई होगा चेक कर लेने है M एक कॉंसनेंट है 8 एक नमबर है और O एक जड़ा अपना वोवल है तो 3 पेर आगे तो 3 पेर होगे उस तो इलावा उस तो इलावा नहीं कोई मेल रहा नहीं मेल रहा ते नमबर होवल पेर किन्ने बाणेगे C option है जड़े अपने तिन पेर बाणेगे I hope कि तो इन्टा question cracked होएगा और जिस दा भी गल्ट होएगा उसनों समझ आगी होईगी हाँ जी next करो attempt यजच हुआ जी तो आपकवा फमें रहा है तो उसनों समझ जी पुआ होएगा बाणेगे पर जाणेख पाणेगे पर उसनों समय पर प्रून खरोया जाद पर धर जादून जाद़ हाँ जादून जादून हांजी तोड़ा टाइम कम्प्लीट हुंदा है फर्स्ट ओफ ओल जड़ा एक कोश्चन सी है कोटिड इन्निक्वालिटी दा सी एंदे विचे तुसी फाइंड आउट करना सी तो डेकोड़ा एक लोजिक गिवन सी एक कोश्चन गिवन सी कोटिड इन्निक्वालिटी दे बेस्टे तो फर्स्ट फोल चार तरह दी निक्वालिटी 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 न को एंदा रिलेशन है जऺता उँद्धा एनदा रिलेशन ऐन आल बान रहे है देखो इनर रिलेशन और रहे माई पूर गहतो चीर हो चीपता जाज में ओर संछठ निया कनी जात खकीने आज तिनना नों कंबाइन कर लिया तो मेरे कंबाइन करन तो बाद मेरे को लाइक फोर्म बाणेंगी पी ग्रेटर देन इकोल टू टी इकोल टू एन ग्रेटर देन एल ग्रेटर देन वी उनने ये पुछ है पी गरेटर देन वी करेक्ट है तो दोसी देखो लोजिकली पी जड़ा ओ टी तो बड़ा है जा टी दे बरापर है पी जड़ा टी तो बड़ा है जा टी दे बरापर है उन टी जड़ा ओ एन दे बरापर है एन जड़ा ओ एल तो बड़ा है एल एजेड़ा अगेन ओ वी तो बड़ा है तो मैं पूछरिया सीखता वड़ा हूँ जो question given सी की P V तो बड़ा है clearly है की P एजेड़ा वड़ा है तो P अगर V तो बड़ा है P एजेड़ा वड़ा है P V तो बड़ा है तो option number one नहेज़ी अपनी बिल्कुल correct गुंदी है ठीक है जी नेक्स्ट देख दीब tehd son दीक परेलेटर्द अपार नेक्स्ट देख दीएं अप आपब जीड़ा मेरा एम है वह अगेन जैबने कीडा ए a हैं लेस्ट यक्वॉलटु मेंल ग्रेटर यक्वॉल टु मि जदू मैं इस चीजनों ड्राव कि था तहां जो मैंनोंने पुच्छा सी कि G greater than equal to M नी, G greater than M तो हो सकता है, लेकिन G greater than equal to M नी हो सकता है, एंदे पिछी ना होंदे पिछी ना होनदे पिछी रीजन समयलों की है, लिखो जो दो मैं डाइध लोजिक ड्रो करता है, जो coded inequality given है, वो लिख दा, ता G greater than equal to L में रेकोल given है, ठीक ह बाद ना एल जड़ा ओ ग्रेटर देन एम है मतलब जह ज़दो मैं कदे भी ग्रेटर देन इक्वल टू प्रूब करना होए ना तो मेरे को स्टार्टिंग तो लहके एंड तक नाल इक्वल टू चलना चाहिदा आंद है जिवें एथे सिरफ एथे इक्वल टू था आगया इस ओनली वान कंक्लूजन फोलो तब एथे की माग करतांगे एथे अपा ए माग करतांगे ठीक है दी नेक्स्ट कुस्टन अटेम्ट करो कि नेक्तब स सत्थान प्सक्रिण को ड्री मान का है अवे ज़िए है गया प्सकंभी थारने ख्याव है कि जुआ कि जुआ कि दुआ हुआ दूबकि खीज़ कि और यग मैंब में दूऑता हुआ कि गारी निए झार दूएर व में दूएर कि खार दूखर फैसे हां। हाँ जी तो डट टाइम है जेड़ा ओ कम्प्लीट हुंद है ठीक है जी ता नाइन्थ कोश्चन देख लो कि क्या है पहला है चेक करना है टी ते ए अपानू टी है जेड़ा फर्स्ट स्टेटमेंट चे मेनू मेल रहा है टी और ए जेड़ा मेनू ए इस स्टेटमेंट चे मेल रहा है लेकिन ड्रेक्ट नहीं मेल रही तक इन मैं जोईन करूँगा तो देखो मैं जोईन के में करूँगा त्यान ना देख लिए फर्स्ट फोल टी ग्रेटर देन ई लिख्या मैं में लेख लिया टी ग्रेटर देन ए ठीक है और ई ग्रेटर दे जेड है E greater than मैं Z यूज कर लिया ठीक है उस तो बाद देखो next की है जेड तो बाद Z किन्द तो वड़ा जा ब्राबर है तो Z है जेड़ा मेरा उपी तो वड़ा जा ब्राबर है again मैं तो लेख लिया P उस तो बाद मैं की करूँगा P greater than equal to U आ गया P greater than equal to U आगया मैं a statement use कर ली ठीक है then उस तो बाद जिड़ा U है U U किन्दे तो greater है U greater than E है मतलब मैं first of all जो मेरे कुल given सी न मैं होई statements use करें गया पहला मैं complete आवली सारी statement लिखी है then उस तो बाद मैं statement number third चुड लिखिया then last statement मैं छो लिखिया और मैं चेक के करना सी की T A तो बड़ा है तक clearly A होई रहा है देखो T A जिड़ा और E तो बड़ा है ठीक है E Z तो बड़ा है Z जिड़ा और P तो बड़ा भी है और P दे बराबर भी है उस तो बाद P जिड़ा और U दे बराबर भी है ट यह है ओ ए तो बड़ा है तो बना मतला प्षिन नमबर वान ने जड़ी उक रेक्ट होगी दे नेक्स्ट अपचेक करना है R लेस्ट देन D और अर थे D देले ही अगेन आपन यूज करना पएगा तो फरस्ट अफो बड़ा है जड़ा हो जगा है इस चीनों आप दोबारा लेख लेने है देखो फरस्ट अफो बड़ी ग्रेटर देन इक्वल टू यू यू तो बाद आपन स्टेटमेंट अगली यूज कर दिया है यू ग्रेटर देन A ठीक है क्योंकि A इक्वल टू S S इस ग्रेटर देन इक्वल टू आर ठीक है S इस ग्रेटर देन इक्वल टू आर ठीक है क्योंकि आपड़ी थे हार दा ही रिलेशन फाइंड आउट करना सी उन्हों कहनदा की कहनदा D ग्रेटर देन आर हो सकता है पुसी बाद तो तुसी देखो की कह रहे है कैना D एचना D है जडहा ओ U दे ब्राबर भी है और U तो बड़ा भी है U है जड़ा ओ A तो बड़ा है A है जड़ा ओ S दे ब्राबर है Ultimately S है जड़ा ओ-R दे ब्राबर है R दे ब्राबर हुए है तो clearly है पी जड़ा physically विख्या जब ये ताटस तो बड़ाओ गया ना इना सारे यांने ना लग गतलोग की है क्या option वी ग्रेक्ट होई first वी ग्रेक्ट सी second वी ग्रेक्ट सी उन options चेक करलो उखेना mark की करो E अगर पेला दे दूसरा दोनों करेक्ट हो रहे है ता पांसर की mark करतांगे E mark करतांगे हंजी next last question 10th है जल्दी attempt करो तो डिको लगी इन वन मिनिट दा टाइम है तो, जो दो नजा है प्रूला आएँ झाल आएँ झाल अजा लेगं झाल कर्सान प्रूल मिन आएँ मिन उती हाँ जी तो टाइम में जिड़ा हो कम्प्लीट उंद है अब चेक कर लिए अंसर किया गया देखो फरस्ट फोल में थे जवाईन कार चुका एल एस देन एन एन ग्रेटर देन इकोल टू सी सी कोल टू के टी एंड सोन उन देखो इनने कोश्चन दे विचना पहली कर लिएबल सेम देती है एन एम एम एन और जेड़े विच आ रहे है तो त्यानल देखो इकोल टू सारे आ चार उल्टीमेंटली एथे एम आएगा तर अल्टीमेंटली या ता आ उपर आली सही होएगी ज़ा सले आली सही होएगी दुर्णा चो एक पोसीबल होएगा ना क्रेक्ट अपना अंसर कियाएगा आइदर वान ओर टू तो अप्शन नंबर जड़ी थ्री है अपनी हो बिल्कुल क्रेक्ट अंसर आजेगी आइदर वान एंड टू ठीक है नी अपने जड़े कोश्चन हों कंप्लीट हों दे हुएगा करेथ है 6स से वाकश्च केसे का ऊपना जड़े सांव वही है और 9 अगर तोड़ी कूई भी सुझेशन ऊवे ऐस टेस्ट चेंट सुजेशन कमेंट बोक्स दे विच करके जिरूर दसनी है कमेंट करके कि के में आसी ओर रिस्टी नो इंप्रूब कर सकती है तहे जड़े टेस्ट है तो डेली होया करनेगे डेली रिजनिंग दे 10 जा 15 कोशन है जड़े मैं तो नू कराया करूँगा फर्स्ट फोल मैं तो नू एमें ही एक कमेंट दा टाइम दोंगा बात दे विच वे टाइम होली होली अपर डिक्रीज कर दे जावांगे और अल्टिमेटली अपा अलग लग तरहां दे कोशन देखने और तो डीट स्पीड नू अजड़े इंप्रूब करने जी ठीक है जी थ थेंक्यू थेंक्स अलोट